किसी ने सवाल किया है कि सर लोग इतने complex क्यों होते हैं और Relationship में वो ईमानदार क्यों नहीं रहते, उनमें धैर्य की कमी क्यों होती है? ये मुख्य प्रश्न है। देखिए, लोग complex क्यों होते हैं इसके पीछे तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं और वो तो हर व्यक्ति का कारण अलग होता है। बिना किसी को जाने समझे ऐसी किसी के बारे में कुछ भी बोलना मुझे लगता है कि सही नहीं है, क्योंकि कुछ लोगों के जो रीज़न्स हो सकते हैं, उनको emotional प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, किसी को mental इश्यूज़ हो सकते हैं, किसी को पारिवारिक दिक्कतें होती हैं कि उनके जो फैमिली का एटमॉस्फेयर है, एनवायरनमेंट है, वो इतना सकारात्मक नहीं होता है। उनकी जो फैमिली के जो लोग होते हैं वो या तो emotional issues होते हैं या उनकी कोई अपनी समस्याएं होती हैं, या व्यक्ति में खुद का जो दिमाग है वो इतना सक्षम नहीं होता। जैसे होता ना कि कुछ लोग होते हैं क्लास में, सारे बच्चे होशियार नहीं होते हैं, सारे बच्चे कमज़ोर नहीं होते हैं, कुछ का दिमाग बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है, कुछ का दिमाग थोड़ा कम क्वालिटी का होता है, जिसको हम कम अकल बोल सकते हैं। यूँ भी कह देते हैं कि दिमाग कम है, इसमें सोचने समझने की ताकत नहीं है। कुछ लोगों का दिमाग बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है, उनकी सोचने समझने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। तो किसी की ज़िंदगी में क्या समस्या है ये हम नहीं बता सकते। और दूसरी बात यह है कि जैसे लोग Relationship में ईमानदार क्यों नहीं रहते हैं, उनमें धैर्य क्यों नहीं होता है, क्यों वो एक दूसरे से धैर्य से बात करके एक दूसरे को समझने या समझाने का मौका नहीं देते हैं। तो इस विषय में यही कहा जा सकता है कि किसी के बारे में फिर हम क्या कह सकते हैं कि वो Relationship में क्यों आया, उसका रीज़न क्या था, क्या वो सिर्फ टाइम पास करने आया, उसका टाइम पास नहीं हो रहा था तो इसलिए इसने सोचा कि चलो किसी के साथ दोस्ती कर लेते हैं, टाइम पास हो जाएगा। तो जिस व्यक्ति का उद्देश्य ही टाइम पास करना था तो उससे क्या उम्मीद की जा सकती है? उसे तो जब कोई बेहतर ऑप्शन मिलेगा तो जाहिर सी बात है वो तो उस ऑप्शन की ओर ही जाएगा। अब लोगों में धैर्य क्यों नहीं होता? अब धैर्य कोई ऐसी चीज़ तो होती नहीं है कि जो व्यक्ति पैदाइशी लेके आता है अपने साथ, ये तो धीरे धीरे विकसित करना पड़ता है। धैर्य जो होता है वो किस चीज़ का संकेत है? आपका जो मन है, जो भी व्यक्ति का मन होता है वो बहुत चंचल होता है। जितना मन चंचल होता है उतना ही धैर्य कमज़ोर होता है। तो मन को बस में करना धैर्य को मजबूत करने वाली बात है, या धैर्य मजबूत जैसे जैसे हम करेंगे वैसे वैसे मन हमारा बस में होता चला जाएगा। अब लेकिन धैर्य को मजबूत कैसे करते हैं, कैसे मन को बस में करते हैं? यह अनुशासन से होता है, डिसिप्लिन से होता है। थोड़ा अपने आप व्यक्ति को समझना पड़ता है कि ज़िंदगी में क्या चीज़ उसके लिए ज़रूरी है, क्या ज़रूरी नहीं है, और फिर अपने आप को थोड़ा ज़िंदगी को व्यवस्थित और अनुशासित करना पड़ता है।
और धीरे धीरे हमारा धैर्य मजबूत हो जाता है। लेकिन ये जो चीज़ है ये बहुत ही बोरियत करती है ज़िंदगी में, बहुत इंटरेस्टिंग नहीं है और बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, बहुत वक्त लगता है। इस वजह से लोगों को बड़ी बोरियत आती है धैर्य के ऊपर काम करने में, अनुशासन के ऊपर काम करने में, क्योंकि ये बोरियत भरी चीज़ें हैं, इनसे कुछ मज़ा तो आता नहीं है। तो इसलिए लोग इन चीज़ों को कभी प्रैक्टिस ही नहीं करते और ना ही इनकी इम्पोर्टेंस समझते हैं। उनको लगता है कि क्या है अनुशासन में, कर लेंगे, क्या है धैर्य में, क्या फ़र्क पड़ता है, छोड़ो ना। क्योंकि उन लोगों को ज़िंदगी की गंभीरता का एहसास ही नहीं है, इसलिए वो ना तो अनुशासन में रहते हैं, ना ही धैर्य के ऊपर कभी काम करते हैं। self improvement से तो कोई लेना देना ही नहीं होता। लोग बस रिलेशनशिप में भी जब होते हैं तो मैंने यही देखा है कि सिर्फ दूसरे को ही चेंज करना चाहते हैं। उनमें भी वो सारी की सारी कमियां होती हैं जो वो दूसरे में देखते हैं और दूसरे को बदलना चाहते हैं। वो चाहते हैं दूसरा ही धैर्य से पेश आए, दूसरे में ही अनुशासन हो, दूसरा ही इज्जत तमीज़ से बात करे, दूसरा ही हमको पूरी इज्जत दे, दूसरा ही अपनी ईगो को कंट्रोल में रख के बात करे। लेकिन व्यक्ति खुद में ये चीज़ें नहीं देखता। कुछ जब सोचता भी है तो अपने आप को ऐसा सोचता है कि मैं तो सेंसिटिव हूँ, मैं तो emotional हूँ, मुझसे तो ये चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन दूसरे को परफेक्शन के साथ पेश आना चाहिए। दूसरा भी तो इंसान है, दूसरे की भी तो emotions हैं, दूसरे की भी तो कमज़ोरियाँ हैं। तो बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि कॉम्प्लेक्सिटीज़, व्यक्ति का जो मन है और मस्तिष्क है वो प्राकृतिक तौर पे ही complex है। इसलिए अक्सर आपने सुना होगा लोगों को ये कहते हुए कि वो बहुत सुलझा हुआ व्यक्ति है। अब ये सुलझा हुआ व्यक्ति क्या होता है और ये उलझा हुआ व्यक्ति क्या हो गया? तो सुलझे और उलझे में फ़र्क इतना ही है कि उलझा एक वक्त में 10-15 काम एक साथ करता है। जैसे ऑफिस में जाएगा तो 15 काम एक साथ लेके बैठ जाएगा, रिलेशनशिप में जाएगा तो 10-15 लड़कियां, 5-7 लड़कियां लेके एक साथ रिलेशनशिप में आ जाएगा। चाहे लड़की हो तो वो कितने सारे बॉयफ्रेंड रख लेगी एक वक्त में। पढ़ाई लिखाई लोग करते हैं तो एक साथ पता नहीं क्या कुछ करते रहते हैं। तो जो उलझा हुआ व्यक्ति होता है वो कभी भी अपनी ऊर्जा को एक जगह केंद्रित कर ही नहीं पाता है। लेकिन जो सुलझा हुआ व्यक्ति है, चाहे लड़का है चाहे लड़की है, चाहे कोई भी व्यक्ति, आदमी औरत, वो सुलझा हुआ है, उसे पता है उसके ज़िंदगी में उसे क्या चाहिए। स्टूडेंट है तो उसे पता है मुझे स्टडीज़ में बहुत अच्छा करना है, कॉलेज में बहुत अच्छा करना है, अच्छे नंबर लेके आने हैं और उसके बाद मुझे अपना करियर बनाना है। उसका गोल बहुत क्लियर है। जितने भी आप एथलीट्स देखते हो या जितने भी जो एथलेटिक्स में है, स्पोर्ट्स में है, जो वो बहुत छोटी उम्र से प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं और नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के गेम्स खेलते हैं। अगर आप उनका जीवन देखेंगे तो बहुत व्यवस्थित होता है। वो सुबह सुबह बहुत जल्दी उठ जाते हैं, उन्हें अपना स्कूल भी करना होता है, कॉलेज भी करना होता है, और पढ़ाई के साथ साथ उनको अपने स्पोर्ट्स पे भी focus करना होता है। तो उनकी लाइफ में फालतू लोगों की कोई जगह ही नहीं होती, कोई गुंजाइश ही नहीं होती है। बहुत सदा नपा तुला उनका रूटीन होता है और उसको ही focus करते हैं। दोस्ती, रिलेशनशिप की कोई जगह नहीं होती है, क्योंकि उनको पता है ये सब आगे चल के डिस्ट्रैक्शन का काम करते हैं, फ़ायदा कुछ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ फालतू का स्ट्रेस ही मिलना है, इसलिए फालतू लोगों को ज़िंदगी से दूर रखते हैं। ये होते हैं सुलझे हुए व्यक्ति। अगर ये लोग जब शादी के लिए सोचते हैं, रिलेशनशिप में जाने की सोचते हैं, तो इनके दिमाग में टाइम पास करने का नहीं होता है। इनके दिमाग में बिल्कुल साफ होता है कि मेरे को शादी करनी है। इसलिए जब वो किसी लड़की या लड़के से बातें करते हैं तो वो टाइम पास करके बेकार की फालतू बातें नहीं करते हैं। वो एक दूसरे से अपने इंटरेस्ट शेयर करते हैं और वो अपने गोल्स के बारे में बात करते हैं, ज़िंदगी के गोल्स क्या हैं, और वो ये देखते हैं कि हमारे विचारों में कुछ सिमिलैरिटी है कि नहीं है, और वो शादी के पॉइंट से ही बात करते हैं। और अगर उनको लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक है, हमारे विचार काफ़ी मिलते हैं, सोच काफ़ी मिलती है, तो 4-6 महीने में ही वो शादी भी कर लेते हैं। उनके पास इतना टाइम वेस्ट करने के लिए होता ही नहीं कि सुबह शाम लगे पड़े हैं, साल 2 साल कितने वर्ष बर्बाद कर दिए और उसके बाद फिर breakup करके ज़िंदगी बर्बाद नहीं करते हैं वो लोग। उनका बहुत ही क्लियर होता है कि लाइफ में करना क्या है। तो एक सुलझे हुए व्यक्ति की ज़िंदगी में जो गोल्स होते हैं बहुत क्लियर होते हैं। उसे पता होता है कि क्या उसने अचीव करना है, उसके संबंधित क्या उसको स्ट्रेटजीज बनानी है, क्या उसको रणनीति बनानी है। तो वो बिल्कुल क्लियर होता है अपने गोल को लेके, और वो अपनी ज़िंदगी में भी दोस्त भी वही शामिल करता है जिनके गोल्स सिमिलर हो, जो कि उसको उसके गोल्स, उसके ड्रीम्स अचीव करने में उसको सपोर्ट करें, सहायक हो। अब नॉर्मली क्या देखा जाता है, जब से social मीडिया आया है तब से लोग क्या करते हैं, बस उनको आसानी से कोई मिल जाता बात करने के लिए, बस वो बातें करते रहते हैं। अब इन बातों का कोई ऑब्जेक्टिव नहीं होता, कोई पर्पज़ नहीं होता, बस पर्पज़ होता है कि एक दूसरे के साथ टाइम पास करना है। तो जब वो बातें हो जाती हैं तो ऑब्वियसली कुछ निकलता तो है नहीं, तो टाइम वेस्ट वाली ही बात होती है। वो बाद में धीरे धीरे रियलाइज़ होता है कि टाइम वेस्ट ही किया। और ये जो लोग होते हैं ऑब्वियसली ये सोच के तो आते नहीं है कि शादी करनी है, रिलेशनशिप करना है, कुछ भी करना है, कुछ नहीं करना। तो बस जैसे ही इनको कोई और मिल जाता है तो बस वो छोड़ देते हैं। और रिलेशनशिप में बोरियत तो बिल्कुल आती ही आती है, कोई ऐसा रिलेशनशिप होता ही नहीं है जिसमें कोई रिलेशनशिप में बोरियत ना आए। कोई भी रिश्ता हो सब में बोरियत आ जाती है, शादी में भी बोरियत आ जाती है। लेकिन शादी और दोस्ती में यही डिफरेंस होता है कि शादी में व्यक्ति एक दूसरे के साथ जीवन साथी होता है, वो जीवन का साथ निभाना होता है एक दूसरे को। वहाँ पे सिर्फ emotions के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं कि अब दिल नहीं किया तो रिश्ता तोड़ देते हैं।
तो कहने का मतलब यही है कि हम अगर लोगों को समझने की कोशिश करेंगे तो हम समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि लोग बहुत complicated होते हैं और हर व्यक्ति की अपनी एक कहानी है, अपनी एक समस्या है और वो समस्या कभी भी दूसरे के साथ शेयर नहीं करता, क्योंकि बहुत एम्बैरेसिंग होता है। कभी भी कोई व्यक्ति अपनी खुल के कोई बात नहीं करता, क्योंकि पहली बात तो यह है कि दूसरा पता नहीं उसको समझेगा कि नहीं समझेगा, और ज़्यादातर लोग समझ ही नहीं पाते हैं क्योंकि उनमें इतनी समझदारी ही नहीं होती है। इसलिए हमें क्या करना चाहिए जीवन में, हमें सिर्फ इस बात पे ध्यान देना चाहिए कि हम क्या चाहते हैं लाइफ में, किस पर्पस से हम क्या काम करना चाहते हैं। अगर हमें रिलेशनशिप में आना है तो क्यों आना है रिलेशनशिप में, शादी के लिए आना है, टाइम पास के लिए आना है, और अगर टाइम पास के लिए आना है तो फिर लोगों को इतना सीरियसली क्यों लेना है। और अगर बात करें नॉर्मली, तो नॉर्मली जो लोग जिनके पास ज़िंदगी में कोई गोल्स नहीं है, ऑब्जेक्टिव नहीं है, तो वो बेसिकली ज़िंदगी में कुछ भी नहीं करते हैं। उनकी काफ़ी सारे emotional issues होते हैं, वो अपनी भी ज़िंदगी ख़राब करते हैं, दूसरे की भी ज़िंदगी ख़राब करते हैं। लेकिन जिन लोगों की लाइफ में गोल्स हैं, वो जो कुछ करना चाहते हैं, वो ज़िंदगी में काफ़ी डिसिप्लिन्ड मिलते हैं। उनकी लाइफ में पेशेंस भी होगा, क्योंकि पेशेंस और डिसिप्लिन दोनों एक साथ चलते हैं, और उनकी सोच में गहराई भी होगी, वो दूसरे को समझने की भी कोशिश करते हैं। अब कोई फालतू आदमी है, उसे ना तो ज़िंदगी में कुछ करना है, ना ही वो किसी की इज़्ज़त करता है, ना ही उसको बात करने की तमीज़ है, ना ही उसको बड़ों की इज़्ज़त करनी आती है, ना ही उसको तमीज़ से बात करनी आती है, उसको अपने ही emotions समझ नहीं आते, वो दूसरों के क्या ही समझेगा। ज़्यादातर तो ऐसा ही होता है कि लोग अपनी emotions ही नहीं समझ पाते, अपनी बात ही नहीं रख पाते। तो जब थोड़ी बहुत किसी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा होता है तो ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि चलो छोड़ो यार, कौन इतना दिमाग ख़राब करेगा क्लैरिफिकेशन में, किसी और के साथ दोस्ती कर लो, बात ख़त्म, क्या करना है, हमने कौन सा शादी करनी थी। तो हमें सबसे पहले ये सोचना चाहिए कि हम जिसके साथ दोस्ती कर रहे हैं तो कर क्यों रहे हैं, क्या वो हमारे ड्रीम्स ऑब्जेक्टिव्स को सपोर्ट करता है, क्या उसके भी वही ड्रीम्स और ऑब्जेक्टिव्स हैं। अगर हमारे ड्रीम्स ऑब्जेक्टिव्स कुछ है ही नहीं सिमिलैरिटी, तो वो दोस्ती तो वैसे भी नहीं चलने वाली। और कभी भी किसी से दोस्ती करने से पहले हमें बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि हम अपनी लाइफ में करना क्या चाहते हैं। और दूसरी चीज़ मैं यही कहना चाहूँगा कि दूसरों को समझने की बजाय अगर हम खुद को समझें तो वो ज़्यादा आसान है। और अगर हमारी ज़िंदगी में पेशेंस होगा, हमारी ज़िंदगी में क्लैरिटी होगी, तो हमें ये पता रहेगा कि किस व्यक्ति के साथ हमें दोस्ती करनी है, किस व्यक्ति के साथ हमें रिश्ता रखना है और किस व्यक्ति के साथ नहीं रखना। कभी भी दोस्ती करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दोस्ती अगर गलत व्यक्ति से कर लोगे तो उसकी संगत का असर ज़रूर पड़ता है। अगर उसमें अच्छाइयाँ होंगी, बुराइयाँ होंगी, तो उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ हमारे ऊपर असर डालती हैं। और जिन लोगों में कोई अच्छाइयाँ होती नहीं हैं, जो बस ज़िंदगी को वैसे ही टाइम पास के तौर पे निकालते हैं, उनमें ज़्यादातर गलत आदतें ज़रूर होती हैं। और जो भी उनके साथ दोस्ती करते हैं, उनकी संगत की वजह से दूसरे व्यक्तियों में भी वो गलतियाँ, वो बुराइयाँ आ जाती हैं और पता भी नहीं चलता। तो बस मॉरल ऑफ the story यही है कि गलत लोगों से दोस्ती ना करें। दोस्ती करें तो अच्छे लोगों से करें और खुद को समझने की कोशिश करें, ज़िंदगी में क्लैरिटी लाएं, अपनी ज़िंदगी में क्या चाहते हैं। आपके कुछ भी सपने हो सकते हैं, आपके कुछ भी गोल्स, उद्देश्य हो सकते हैं और उनको पूरा करने की कोशिश करें। और अगर आपका उद्देश्य ही रिलेशनशिप में जाना है, शादी करना है, तो फिर क्लैरिटी होनी चाहिए और उसके अकॉर्डिंग ही आपको लोगों से बातचीत करनी चाहिए। आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आप रिलेशनशिप में क्या चाहते हो, किस किस्म का व्यक्ति चाहते हो, इसके साथ आपको रिलेशनशिप में आना है। और अगर आपको सिर्फ दोस्ती चाहिए तो फिर ये भी क्लियर होना चाहिए कि आप दोस्त में क्या चाहते हो, वो क्या क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। और अगर वो आपको वो चीज़ें नहीं मिलती हैं तो फिर उस रिलेशनशिप में, उस दोस्ती में टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति आपको वो टाइम, अटेंशन नहीं देता है जितना आप उसको देते हो, तो हम किसी को बदल नहीं सकते, हम किसी को फोर्स भी नहीं कर सकते हैं। अगर दूसरा व्यक्ति हमें इज़्ज़त नहीं देता है तो हम किसी को फोर्स नहीं कर सकते हमें इज़्ज़त करने के लिए, हमारी इज़्ज़त करने के लिए। लेकिन हम क्या कर सकते हैं, हम उस दोस्ती से निकल सकते हैं। हमें ऐसे व्यक्ति के साथ टाइम वेस्ट क्यों करना है जो हमें ना टाइम देता है ना इम्पोर्टेंस देता है। तो सिंपल सी बात है, किसी को बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे कोई कुछ भी कहता रहे, कोई भी मैटर नहीं करता, उसके एक्शंस मैटर करते हैं। कोई कहता रहे कि मैं आपकी केयर करता हूँ, लेकिन उसके एक्शंस में वो केयर है ही नहीं। कोई कहता है मैं आपकी इज़्ज़त करता हूँ, लेकिन उसको बात करने की तमीज़ नहीं है, वो सुबह शाम आपके साथ बदतमीज़ी करता है। तो इन बातों को समझना चाहिए। सिंपल सी बात है कि अगर कोई आप किसी को value देते हो, अटेंशन देते हो, इम्पोर्टेंस देते हो और दूसरा व्यक्ति भी आपको वही इम्पोर्टेंस और value देता है, तो आप उस दोस्ती में रहें। नहीं तो कोई ज़रूरी थोड़ी है। अगर कोई आपको पसंद ही नहीं करता है तो ठीक है, अगर विचार नहीं मिलते हैं तो ठीक है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। वो व्यक्ति किसी और के साथ दोस्ती कर सकता है जिसके साथ उसके विचार मिलते हो। ज़बरदस्ती किसी के साथ दोस्ती करने से अपना भी वक्त ख़राब करना और दूसरे के भी वक्त ख़राब करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वक्त कीमती होता है, इसको सही जगह लगाना चाहिए जिससे कि आपको कुछ फ़ायदा हो, जिससे कि आपको उद्देश्य पूरे करने में, अपनी ज़िंदगी के उद्देश्य पूरे करने में या ज़िंदगी को सफल करने में आपको आसानी रहे। नहीं तो self improvement करते रहना चाहिए। Self improvement व्यक्ति की ज़िंदगी को आसान करती है। और दूसरे दूसरे complex क्यों है क्यों नहीं है, इसमें अपना कीमती वक्त ख़राब करने की बजाय अगर हम इस चीज़ पर ध्यान लगाएं कि हमारी लाइफ में जो कॉम्प्लेक्सिटीज़ हैं उनको कैसे सॉल्व किया जाए, उनको कैसे ईजी किया जाए, उससे हमारी लाइफ में इतनी क्लैरिटी आ जाएगी कि हमें सही और गलत व्यक्ति की पहचान हो जाएगी। इसकी वजह से हम किसी भी गलत व्यक्ति के साथ दोस्ती करने से बच जाएंगे और उसकी वजह से होने वाली जितनी भी emotional issues हैं उससे भी बच जाएंगे। क्योंकि स्टार्टिंग में जब हम दोस्ती करते हैं तो इस बात का बिल्कुल अंदाज़ा नहीं होता, क्योंकि स्टार्टिंग में सारे ही अच्छे से बात करते हैं, लेकिन बाद में धीरे धीरे उनके emotional issues जब सामने आते हैं।
तो फिर वो स्ट्रेस का कारण बनते हैं। इसलिए ऐसे लोगों से दूर रहो जो हमारी इज्जत नहीं करते। बस उनसे ही दोस्ती करो जो आपसे इज्जत करते हैं तो ठीक रहेगा। अगर कोई इज्जत नहीं करता तो फिर क्या करना है। दोस्ती और कोई भी रिश्ता इज्जत से ही चलता है। जब तक दोस्ती में इज्जत है, रिस्पेक्ट है, तब तक दोस्ती चलेगी। जब रिस्पेक्ट धीरे धीरे कम होने लग जाती है तो रिश्ता भी कमज़ोर होने लग जाता है। Thank you.